नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है JAYA's KITCHEN में। आज हम बनाने वाले हैं bread pakoda. आपने ज़्यादातर देखा होगा कि ब्रेड पकोड़े में जो लेयर होती है ऊपर की, वो एकदम फूली फूली होती है और ऊपर की लेयर में ऑयल भी नहीं दिखाई देता है। इसी मेन बात को ध्यान में रखते हुए आज हम ब्रेड पकोड़े की रेसिपी बनाएँगे, जिसमें ना तो ऑयल दिखाई देगा ऊपर और एकदम फूले फूले ये बनेंगे। तो सबसे पहले bread pakoda बनाने के लिए उसके लिए बेसन का बैटर तैयार करना पड़ेगा। तो यहाँ पर लगभग एक कप मैंने बेसन लिया है, ये बारीक वाला बेसन है। अब इसमें कुछ ड्राई मसाले ऐड करेंगे, जिसमें हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून ऐड करेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर। ड्राई मसालों के साथ बेसन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें धीरे-धीरे पानी ऐड करेंगे और इसे मिक्स करेंगे। इसका हमें एक स्मूथ बैटर बनाना है। बैटर हमारा ना ज़रा पतला होना चाहिए ना ज़्यादा गाढ़ा, तो इसीलिए हम धीरे-धीरे इसमें पानी ऐड करेंगे। पहले हम कम ही पानी डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे, जिससे कि जो लम्स हैं वो अच्छे तरह इसमें घुल जाएँगे। अगर हम पानी पहले डाल देंगे तो फिर जो गुठलियाँ होती है उसको मिक्स करने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए थोड़ा गाढ़ा बैटर पहले तैयार करेंगे और फिर उसके बाद हम इसमें जितनी रिक्वायरमेंट होगी उतना पानी ऐड करके इसका बैटर बना लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लम्स एक भी नहीं है इस बैटर में, तो इसलिए मैं इसमें और पानी डालूँगी थोड़ा, क्योंकि बहुत ज़्यादा गाढ़ा है। और बस इस कंसिस्टेंसी का हमें ये बैटर बना लेना है और लगभग 15 से 20 मिनट के लिए इसे कवर करके हम रख देंगे ताकि जो बेसन है वो अच्छी तरह से फूल जाए। उसके बाद हमें कुछ सूखे मसालों का एक मिश्रण तैयार करना है, जिसमें मैंने सूखा खड़ा धनिया लिया है एक चम्मच, एक चम्मच लिया है मैंने यहाँ पर सौंफ और 10 से 12 ली है यहाँ पर काली मिर्च। इनको कूट कर दरदरा सा पाउडर बना लेना है कुछ इस तरीके का। उसके बाद एक पैन लेना है, उसमें थोड़ा तेल ऐड करेंगे। यहाँ पर दो बड़े चम्मच मैंने ऑयल ऐड कर दिया है और उसमें जो दरदरा हमने खड़े मसाले कूटे थे उनको डाल देंगे, थोड़ा सा भूनेंगे। इसमें जो हमने खड़े मसाले ये ऐड करे हैं ये एकदम इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा अच्छा स्वाद आता है, तो इसे डालना स्किप मत कीजिएगा। उसके बाद बारीक कटी हुई मिर्च और उसके साथ कुछ सूखे मसाले, जिसमें हल्दी पाउडर, देगी मिर्च पाउडर डालकर हमने भून लेना है। उसके बाद बॉईल किए हुए सात से आठ आलू मैं इसमें मैश करके डाल दूँगी। एक एक करके सारे ही हमने मैश करके डाल देने हैं और इसके बाद इसकी अच्छी सी करनी है हमने भुनाई, क्योंकि हम जो ये आलू का मसाला तैयार कर रहे हैं इसका भुना हुआ होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जितना ये अच्छा भुना हुआ होगा टेस्ट उतना ही अच्छा होगा। कुछ देर भूनने के बाद इसमें ऐड करेंगे कसूरी मेथी, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। हमने बैटर में भी नमक ऐड किया था तो थोड़ा संभल कर इसमें डालिएगा। उसके बाद अमचूर पाउडर और डालेंगे ढेर सारा धनिया। और हाँ, धनिया डालना स्किप मत कीजिएगा, इससे बहुत अच्छा स्वाद आता है। और बस ये सारे इंग्रेडिएंट्स डालने के बाद थोड़ा सा और भून लेंगे और इस मसाले को ठंडा होने रख देंगे। उसके बाद हमने यहाँ पर पनीर लेना है, उसके स्लाइस काटने हैं। अब वैसे तो आप इसे बिना पनीर के भी बना सकते हैं, सिर्फ आलू की स्टफिंग से ही आप ब्रेड पकौड़े तैयार कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इसमें पनीर डालें तो एक अच्छा ट्विस्ट भी होगा और टेस्ट भी अच्छा आएगा। तो ब्रेड के साइज़ के हमें स्लाइस इसमें काटने हैं। मैं यहाँ पर सैंडविच साइज़ की ब्रेड ले रही हूँ, तो इसलिए मैंने यहाँ पर बड़े पीसेस में इसे काटा है।
अब ब्रेड में अच्छे तरह से कोने कोने तक हम यह आलू की जो मसाला हमने तैयार किया है, इसको स्प्रेड कर लेंगे ब्रेड के चारों तरफ़। और दूसरी साइड की जो ब्रेड है, उसमें भी हम स्टफिंग को अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। तो दोनों तैयार हो गई हैं। अब बीच में हम इसमें जो पनीर हमने काट के रखा था, उसे रखेंगे और ऊपर से ये स्प्रेड की हुई मसाला स्प्रेड की हुई ब्रेड को भी इस पर लगा देंगे और प्रेस करके तैयार कर लेंगे। तो इसी तरह से जितने हमें ब्रेड पकौड़े बनाने हैं, उनको तैयार करके रख लें पहले। और बस उसके बाद जो बैटर हमने फूलने के लिए रखा हुआ था बेसन का, वो भी हमारा रेडी है यहाँ पर। इसकी कंसिस्टेंसी भी एकदम सही है। तो चलिए अब हम यहाँ पर फ्राई करना स्टार्ट करते हैं bread pakoda. उससे पहले हम इस बैटर में half teaspoon baking soda add करेंगे और मिक्स कर लेंगे। इससे जो हमारे पकोड़े हैं वो एकदम फूले फूले बनेंगे। उसके बाद ब्रेड के एजेस को पहले डिप करेंगे बेसन के बैटर में और फिर दोनों तरफ़ से भी डिप कर लेंगे और एकदम बहुत तेज़ गरम किया हुआ ऑयल उसमें हम इसे फ्राई करने के लिए डालेंगे। ज़्यादा गर्म किए हुए तेल में ये होगा कि जो हमारा बैटर है या ब्रेड है वो तेल को एब्जॉर्ब नहीं करेगी और हमारे जो ब्रेड पकोड़े हैं वो एकदम ड्राई निकलेंगे, उसमें तेल बिल्कुल भी नहीं नज़र आएगा। तो अलट पलट के दोनों तरफ़ से हम अच्छी तरह से सेक लेंगे। देखिए, आप देख सकते हैं, एकदम फूले फूले बन रहे हैं और अभी देखेंगे आप इसमें ऑयल बिल्कुल भी दिखाई नहीं देगा बाहर निकालने के बाद। यहाँ पे मैंने ब्रेड को, पूरी ब्रेड को मैंने यहाँ पर फ्राई किया है। आप अगर चाहते हैं तो इसे बीच में से हाफ़ कट करके छोटे छोटे पीस में भी आप इन्हें फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोनों साइड से अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है, एकदम क्रिस्पी भी हो गई है और फूल भी गई है। और इसके बाद देखिए हम इसे पीस में काटेंगे तो कितनी ये लाजवाब दिखेगी पनीर के साथ। और जितनी ये दिखने में अच्छी लग रही है, उतना खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी, क्रिस्पी और एकदम फूली फूली ये ब्रेड के पकोड़े बने हैं। तो आप भी इसी तरीके से ट्राई कीजिए और हरे धनिए की चटनी के साथ इसे सर्व कीजिए और इन्जॉय कीजिए इन ब्रेड के पकोड़ों को। तो दोस्तों, आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।